बिहार उद्धियमी योजना आपको बहुत सारे साथियों का कोश्चन आ रहा था कि सर उद्धियमी योजना के बारे में और सारी डिटिकी जो हमने एक इकाई लगाने के लिए हमने भी लोन का अपलाई किया था और 2021-2022 में मेरा सी के किस्त हमारे खाता में आ चुकी है और ज बहुत सारे साथियों का कोश्चन आ रहा था कि सर उद्धियमी योजना के बारे में और सारी डिटिकी बताईए तो हम आपको एक खुसी की बात बता रहे हैं कि जो हमने एक इकाई लगाने के लिए हमने भी लोन का अपलाई किया था और 2021-2022 में में मेरा लोन यानिकी एयर था तो 2021-2022 में मेरा भी नाम उस लिष्ट में आ गया था और उसके तहत जो है ना यानि कि हमें जो यह लोन के तहत जो उद्धियमी योजना के तहत जो रासी मिलती है 10 लाक रुपे तो यह 10 लाक रुपे जो है ना यानि कि एक बार में नहीं मिलती है यह 10 लाक रुपे की टर्म जो है ना आपको दो बार में मिलती है और दो बार में मिलती है तो यह बात तो का भी हम आपको प्रूफ भी देंगे कि वह कैसे मिलता है तो जानलीजे यह दो बार में मिलती है तो जो सबसे पहला बार जो मिलता है चार लाख रुपया और उसके बाद दूसरा बार कितन भी महसूस हो रहा है यह रुपया के किस्त हमारे खाते में लगभग कुछ दिन पहले ही आई थी 15-20 मतलब 15 दिन पहले लगभग आप्रोक्सिमेटली लेकिन हम इस पैसे के यानि कि हम नहीं देख पाए थे अभी तक हम नहीं देख पाए थे और जब कल हमने जा करके जब हमने अपना बैंक में जब इसका चेकिंग कर आया कि अभी तक मेरे पास पैसे क्यों नहीं आया है देखिए तो थ्रौसा कोई प्रावलम है कि यानि करेंट एकाउंट है जिला करियाले में है इसलिए थ्रौसा जाने में समय लगता था और वहां पे मुझाफ़पुर गया डिया से स्टार्ट करने जा रहे हैं तो हमारा एक सुक्ष्म लगू उध्य होगा एक किसी यानि की बड़े हम आपको यानि की रोवर्टी की उसाकी इस प्रकार से हम कोई बुक पर रहे थे उसमें हम देखे थे कि जो है ना यानि की बड़ा नौकर बनने से अच्छा है कि छोटा मालिक बन जाए तो उसी के दाथ हमारे भी वही परियास है कि हम एक क्या चीज बने तो छोटा मालिक बने अब छोटा मालिक बनने के लिए जो है ना हमको क्या चीज की तो भाई खुझ से तो बन नहीं पाए हैं तो इसके लिए हम क्या चीज की हैं तो यानि कि हम सरकार का सह सहारा लिये है, तो सरकार से हम सहारा लेर करके, यायनि कि क्या कि बाद में तो इनको पैसा देना ही है, लेकिन आप लोग पता है कि इसमें से 5 लाख रुपई मे GU would be का व्याज को उतना लेगी तो मात्र बहुत मिनमम इंट्रेस्ट पर अगर आप लोग भी लेना चाह रहें तो आप जरूर वीडियो का कॉमेंट सेक्षन में जरूर करें ताकि इसकी डिटेल हम वीडियो की जानकारी दे चुके हैं कॉमेंट सेक्षन में हम आपको सबसे पहले बनने का बहुत बड़ा ओफर्चुनिटी है आप लोग इस ओफर को छोड़े नहीं बियार सरकार उद्यमी योजना निकाली है इस योद्यमी योजना के तत परतिक जो उद्यमी यानि कि जो उद्यमी बनना चाहते हैं उन ब्यक्तियों को 10 लाक रुपय लोन दे रही है और हाल फिलाल में अभी घर बनने का सबसे परचलित यानि की इट है ब्रिक्स का मतलब इट होते हैं यह इट है जो सिमेंट से और कॉंक्रीट से और फ्लाइस से बनता है और उसके बाद पेवर ब्लॉक का हम इट बनाएंगे पेवर ब्लॉक आप जान लिजे जो हमारे आसपास के साथ ही होंगे वो हमसे भी इंक ले सकते हैं और नली गली का काम हो चाहे कोई भी रोड का काम हो तो यह काम होंगे फंद्रभित हर् चाहें इसनी loan को लेना चाहते हैं तो यह पाँच प्रकार से सरकार देती है एक तो युभा को दूसर का महिला के और तिसर का उसके बाद हम बात करेंगे तो OVC को OVC और BC को BC OVC का आता है BC EBC होता है और उसके बाद SCST होता है ठीक है जिसमें कि आपको हम बता दें कि जो महिला और SC प्रफना आपको सरकार ब्याज नहीं लेती है यानि की फावफा में चोर देंए यानि की बहुत अछय उपरिछिनिटी है यूबह में है और विच्ई विच्ई में है उनको क्या करना पड़ता है विप और उसके बाद बाखी रुपए ये रेश्ट इमाउंट को एक परतेसत परती ब्याज तर्थ से यानि कि पैसा देना पड़ता है उनको सरकार को लवटा देना पड़ेगा और जानलीजे यह छोटा सा मालिक बनने का बहुत बरा उपरचिनिटी आप लोग भी अपलाई कर सकत हैं महिला वाले में भी जेनरल जाती के महिला भर सकते हैं जेनरल का मतलब जो है जेनरल जो उचे काश्ट के होते हैं जैसे ब्राब्मन राजपूत भुम्यार यादव अब यह सब लोग भी भर सकते हैं यूबा में और उसके बाद ओबी सी और बीसी बीसी में केबल बीसी जाती वाले हैं महिला में भी सारे लोग भर सकतें CCST में केबल यह जाती वाले लोग और जानलीजे इसमें जो है न यानि कि सबसे बढ़ा एक चीज आता है जो की कम से कम इंटर पास होना चाहिए कम से कम इंटर पास आपको सर्टिफिकेट देने परेंगे उसके बाद हम आपको बता देते हैं कि इसके लिए अपलाई करने के लिए अभी सरकार अभी फिलाल 2022 से 2023 में जो है ना अभी कोई बैकेंसी डेट नहीं निकाली है कि कब से अपलाई होगा लेकिन आपको हम बता दे कि बहुत जल्दी लगबग अठारा तारीक से एलान है ठीक हम इस बातों में सचेत करना चाहेंगे कि जो बैक्ति अलग कहीं रह करके मतलब अभी कहीं पर जॉब कर रहे है और उनके पडिवार के हाले ते स्थिती ठीक नहीं है वह बैक्ति इसमें अभी अपलाई करे लेकिन अभी इस पर नीरफर नहीं होई क्यों क्योंकि हम आपको कि पिछले बार सिप्ट्यमबर में अपलाई किया था जान ली जे पिछले बार 2020 के सप्टैमबर में अपलाई किये थे और उसके doğru के रासी जो है लोग का एमांट जो है थोड़ा रुपया कमा लेता हूं जीनते हैं आप Ho stops कर सके इसके लिए कोई वरिवात नहीं है, आप को बतारा रहे हैं यानि कि जो हैं यह सब चीज इसके लगता है और इसमें जो document लगते हैं उसकी बात अगर हम कर ले तो इसके लिए आपको सबसे पहले जिस form को यानि कि आप start करना चाहते हैं उस form के नाम से आपको account चाहिए उस form के नाम से account चाहिए और तो फॉर्म का एकाउंट कुलेगा तो यह करेंट एकाउंट खोलेगा उसके बाद जो ब्यक्ति अप्लाई करेंगे उनके पास जो है न यानि कि मैट्रिक का मूल परमान पत्र मूल परमान पत्र स्कूल में तीन साल बाद आता है ठीक है वो मूल परमान पत्र होना चाहिए मार काड और यह सारी डिटेल आपको जो डोकुमेंट चाहिए इसका यह टूजर डिटेल हम आपको बता देंगे ठीक है और उसके बाद हम अगर बात करें तो यह सब चीज अगर आप लेना चाहते हैं तो जान लिजे इसके लिए बहुत जल्दी डेट आएगा जो लोग भी लेन चाहे वे लोग अपलाई कर सकते हैं और इसका अगर बिशेश डिटेल अगर आपको चाहिए जानकारी तो आप हमारे इस वाट्सेप नंबर पे आप संपर्ख कर सकते हैं इसके माध्यम से आप हमसे एटूजर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं तो धन्यवाद फिर मेरेंगे नेश्ट वीडियो में तब तक लिए जया हिंद बाई बाई